मैंने आप सब से काफी बार बोला है कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आक्रमन हो रहा है और इसका हम को हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कमपनीज है अदानी जी की शेल कमपनीज है उसमें बीस हजार करोड रुपिया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी का पैसा नहीं है का पैसा नहीं है अदानी जी का इंफरस्ट्रुक्चर बिजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो बीस हजार करोड रुपे हैं ये किसके हैं ये सवाल मैंने पूछा मैंने पार्लिमंट हाउस में प्रूफ देखे जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बाइने में डीटेल में बोला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंद्र मोदी जी गुजराट के सीम बने थे तब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ्स है हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई नरेंद्र मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस्त अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइपॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट अदानी जी को रूल बदल के दिये गए है ये लीजिए रूल की कॉपी उसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लिमंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा पार्लिमंट का नियम है कि अगर किसी मेंबर पर कोई अरू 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 अक्यूदेशन लगाता है तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिट्थी लिखी करते ही